तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिनेश, स्वागत है आपका dv tech India YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपना नया PAN Card अपने mobile से बिल्कुल free में कैसे बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप अपने mobile से पाँच से दस मिनट में अपना नया PAN Card बिल्कुल free में बना सकते हैं। आपको कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी और यहाँ पर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना पड़ेगा, केवल आपको आपके आधार नंबर की ज़रूरत पड़ने वाली है। आप अपने आधार नंबर से नया PAN Card अपना बना सकते हैं अपने mobile से पाँच से दस मिनट में और उसे डाउनलोड कर कर कहीं भी आवश्यकता है तो वहाँ उसे लगा सकते हैं। हर जगह वैलिड होगा आपका mobile से बनाया गया PAN Card, आप कहीं भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट होगी मेरी आपसे, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। तो सारा प्रोसेस दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको mobile से दिखाने वाले हैं, वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। तो आपको अपने mobile में सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र को गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर आपको सर्च में लिखना है इनकम टैक्स। यहाँ पर आपको इनकम टैक्स इनकम टैक्स लिख देने के बाद आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप इनकम टैक्स लिखकर सर्च करते हैं, अब यहाँ पर आपको इनकम टैक्स की जो ऑफिशियल साइट है वो देखने को मिल जाएगी, W W income tax dot G O V dot in. आपको इसे ओपन कर लेना है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इस साइट का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। साइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए आना है। यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टेंट ई पैन। तो आपको यहाँ पर इंस्टेंट ई पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टेंट ई पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, पेज लोडिंग होगा। यहाँ पर कुछ समय में ये नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इस नए पेज में आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको बोला जा रहा है इजी एंड पेपरलेस प्रोसेस है। आपको गेट ई पैन विद इन दस मिनट में, आपको दस मिनट में आपका नया PAN Card मिल जाता है। यहाँ पर hold same value as physical PAN card, जितना फिजिकल PAN Card वैलिड है उसी तरह से ये भी PAN Card आपका हर जगह वैलिड है। आपको यहाँ पर all you need is Aadhaar card and linked mobile number. यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर और आधार कार्ड से रजिस्टर्ड mobile नंबर होना चाहिए आपके ई पैन बनाने के लिए। अब आपको नीचे यहाँ पर गेट ई पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको गेट न्यू ई पैन वाले सेक्शन में यहाँ पर get new new e PAN इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट न्यू ई पैन पर क्लिक करेंगे, एक नया पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको चार स्टेप में अपना PAN Card बनाना होगा। यहाँ पर चार स्टेप को कंप्लीट करना है, तो इन चार स्टेप को पूरा करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है। जो भी आपका आधार नंबर है आपको बारह डिजिट का आधार नंबर यहाँ पर डाल लेना है। उसके बाद I confirm date पर यहाँ पर चेक मार्क लगाना है। चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर को फिल कर लेते हैं।
आधार नंबर डाल लेने के बाद यहाँ पर I confirm date के सामने इस बॉक्स पर बॉक्स पर एक बार क्लिक करना है, चेक मार्क लगा देना है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ कंडीशन दी गई है, इसे रीड कर लेना है। इसके बाद आपको लास्ट में यहाँ पर एक बॉक्स देखने को मिल जाएगा, इस पर एक बार क्लिक करके यहाँ पर चेक मार्क लगाना है। यहाँ पर चेक मार्क लगा देने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके आधार कार्ड से जो रजिस्टर्ड mobile नंबर है अब उस पर एक ओटीपी प्राप्त हो जाएगा। आपके आधार कार्ड से जो भी mobile नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आया होगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है। चलिए हम यहाँ पर ओटीपी को डाल लेते हैं। यहाँ पर ओटीपी डाल लेने के बाद जो भी आपके आधार रजिस्टर्ड mobile नंबर पर ओटीपी आया है उसे डाल लेने के बाद आपको यहाँ इस बॉक्स पे चेक मार्क लगाना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। चलिए यहाँ पर चेक मार्क लगा देते हैं। ओटीपी डाल लेने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। दोस्तों आपके आधार कार्ड से mobile नंबर रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है इंस्टेंट ई PAN Card बनाने के लिए। तो इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक नया पेज ओपन हो जाएगा। कुछ प्रोसेस के बाद यहाँ पर आपकी जो जानकारी है वो आपके आधार कार्ड से ले ली जाती है। यहाँ पर आपका फ़ोटो, नाम, डेट ऑफ बर्थ, सारी डिटेल्स आपकी यहाँ पर आपके आधार कार्ड से फैच कर ली जा-, जाती है। यहाँ पर सारी जानकारी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपके आधार कार्ड से जो ईमेल आईडी है वो रजिस्टर्ड नहीं है, देख सकते हैं। यहाँ पर चाहें तो आप यहाँ पर ईमेल आईडी को डाल सकते हैं, वरना इसे छोड़ देंगे। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर I accept के सामने इस वाले बॉक्स पर चेक मार्क लगाना है, इस पर क्लिक करेंगे और नीचे आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। सारी जानकारी चेक कर लेने के बाद यहाँ चेक मार्क लगा देने के बाद अब आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है आपके आधार कार्ड से वैलिडेट ईमेल आईडी नहीं है, तो यहाँ पर आपको इसे कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद यहाँ पर your request for e PAN has been submitted, यहाँ पर हमारी जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुल सबमिटेड हो चुकी है। यहाँ पर आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर भी मिल जाता है। ये नंबर आपके mobile पर मैसेज के माध्यम से भी भेज दिया जाता है। आप चाहें तो इस नंबर को यहाँ से नोट कर सकते हैं इसी अपना पैन ई PAN Card का स्टेटस चेक करने के लिए, वरना आपके mobile नंबर पर मैसेज के माध्यम से मिल जाएगा। तो इसके बाद हमारा जो ई PAN Card का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद इसे डाउनलोड कैसे करना।
तो दोस्तों आपको अपना PAN Card download करने के लिए इस साइट के होम पर दोबारा आ जाना है। इस साइट के होम पर आ जाने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ आपको इंस्टेंट ई पैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा check status and download PAN. इसी में आपको नीचे यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल लेना है, जिस आधार कार्ड से आपने PAN Card के लिए अप्लाई किया था। आधार नंबर यहाँ पर डालेंगे। आधार नंबर डाल लेने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब आपके mobile पर यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा। जो भी आधार, आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड mobile नंबर है उस पर ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल लेना है। ओटीपी डाल लेने के बाद आपको नीचे यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको आपके PAN Card का स्टेटस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर हमारे PAN Card का स्टेटस जो सक्सेसफुल दिखा रहा है। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हुए मिल जाएंगे, यहाँ पर व्यू ई पैन और डाउनलोड ई पैन। तो आपको अपने PAN Card को डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड ई पैन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपका PAN Card आपके mobile में डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर हम आपको अपना PAN Card व्यू करके आपको दिखा देते हैं। जैसे आप व्यू ई पैन पर क्लिक करेंगे, आपका PAN Card जो है व्यू हो जाएगा। यहाँ पर जब भी आप अपने PAN Card की पीडीएफ को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपसे पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड में आपको अपनी जन्मतिथि को डालना है, फुल जन्मतिथि डालनी है। यहाँ पर डे डे मंथ मंथ और ईयर के हिसाब से फुल जन्मतिथि यहाँ पर आपको अपनी डाल लेनी है, जिसके बाद ही आपकी PAN Card की पीडीएफ यहाँ पर ओपन होगी। तो यहाँ पर इस तरह से हमारा PAN Card जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। यहाँ फर्स्ट में आपको आपका नाम, जन्मतिथि और जेंडर और आधार नंबर यहाँ पर लास्ट फोर डिजिट देखने को मिल जाएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों इस तरह से आप अपना PAN Card अपने mobile से घर बैठे बना सकते हैं बिल्कुल free में। वीडियो पसंद आया तो लाइक प्लीज़, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
दोस्तों आपको बता दें कि जब भी आप पैन अपने PAN Card की रिक्वेस्ट करते हैं उसके दो से तीन घंटे बाद ही आप अपने PAN Card की डिजिटल कॉपी को डाउनलोड कर पाते हैं। यहाँ पर आपको दस मिनट का टाइम बताया जाता है PAN Card बनने का, पर आपका PAN Card दस मिनट में तैयार नहीं हो पाता है। आपको दो से तीन घंटे तक का टाइम लग सकता है आपको अपना डिजिटल PAN Card download करने में।